अब इस भिंडी को में बाउल में निकाल लूँगी बिंडी की सब्जी बहुत ही टेस्टी और चटपटी बनी है वैसे तो इसको किसी भी चीज के साथ सर्व कर सकते हैं पर रोटी प्रांठा पूरी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है नमस्ते में सुमल अता दिक्षित आज में अपनी कीचन में बेसन वाली भिंडी की रैस्पी शेयर करूँगी चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है इस सब्जी को बनाने के लिए आदा किलो भिंडी है इसको धोके साफ करके पोंच के अच्छी तरह से और इतने बड़े- वे शैलो फ्राइ कर लेंगे जैसे यह ब्राउन कलर में आनी शुरू हो जाएंगे दो मिनट के लिए ठकल लगाके पकाएंगे इसको इतनी से भिंडी के लिए स्वादम सार नमक डाल देंगे इसको मिक्स करेंगे 80 से अट भिंडी यह पक्तिक है और इसको प्लेट में निकाल लेंगे और फिर से इसमें तीन बड़े चमच सरसों का तेल डाल दिया तेल गरम हो गया इसमें आदा चोटा चमच जीरा डाल देंगे अब इसमें एक बड़ा त्याज और दो स्याज़ अर द्यास को भून लें चार बड़े चम बैसन दाल देंगे बैसन और प्याज को लगतार चला दे भून Hindi के पूंचानी पर गैस की फ्लेत स्वलम को कम कर देंगे एक छोटा, चमम चल्दी डाल देंगे आदा च etcetera चम क्पोडर्रός एक चम मैच away tea is work और इन मसालों को मिक्स करते भूणेगे अब इसमें अच्छी तरह मसाले के साथ लिए कर देंगे अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारे तो इसे सब्सक्राइब कर देना बैल को प्रेस कर देना जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिविकीशन मीलेगी और इसको मे और ज्यादा से ज्यादा इसको शेर कर देना और कॉमेंट शक्चर में जरूर पताना ये रेस्पी आपको कैसी लगी मिक्स करने के बाद अब इसको ढखके 2-3 मिनट पकाएंगे बारिक कटा हुआ धनिया डाल देंगे अब इसको हाई फ्लेम पे लगातार चलाते वे दो मिनट पकाएंगे गैस की फ्लेम को बंग कर देंगे बेसन वाली भिंडी बंगर त्यार है चलिए मिलते एक अच्छी से नई रेस्पी के साथ बाई